Hello, standard first, subject English grammar, revision of essay one. उसमें आज हम करेंगे question two C. Previous video में हमने आंसर द क्वेश्चंस किए थे, तो हमारी next exercise question two C, complete the sentences. इसमें इस तरीके से पिक्चर्स दिए होंगे और कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंस लिखे हैं। जैसे कि एक पिक्चर दिया है ये, फिर लिखा गया है दिस इज अ, तो फिर अब इधर आपको आंसर लिखना है कि यह किसका पिक्चर है। तो पिक्चर के नीचे क्या लिखा हुआ है, इधर लॉक, एल ओ सी के, और ये पिक्चर लॉक का है, तो हम इधर आंसर क्या लिखेंगे, लॉक। क्या लिखेंगे, दिस इज अ लॉक. फिर सेंटेंस खत्म होता है तो पीछे फुल स्टॉप है और पहला लेटर कैपिटल करेंगे सारी एक्सरसाइज में। फिर सेकंड, इधर वन लॉक था तो इधर क्या लिखा है, एल ओ सी के लॉक। इधर कितने लॉक हैं, इधर है क्या, लॉक ही है, पर लॉक कितने हैं, एक से ज्यादा, मोर देन वन लॉक है, है ना। तो इधर पीछे क्या लगाया है देखो, एस, है ना। इधर सिंगुलर है, ये प्लूरल हो गए क्योंकि इधर एक है इसलिए सिंगुलर, एक से ज्यादा, मोर देन वन, सो इधर प्लूरल, तो लॉक का लॉक्स हो गया। तो दिस आर लॉक्स, ठीक है। उसके बाद है ये पिक्चर दिया है, किसका पिक्चर है, बलून। तो दिस इज अ, क्या लिखोगे आप इधर, बलून। नीचे कितने बलून है, मोर देन वन, तो पीछे क्या लग जाएगा, सिर्फ एस। तो दिस आर बलून्स. फिर ये किसका पिक्चर है, कैट। इधर नीचे लिखा हुआ आएगा सी ए टी कैट। तो दिस इज अ, फिर आप इधर क्या लिखोगे, cat. This is a cat. फिर इधर नीचे किटन्स भी लिखा हुआ आएगा, तो आप ये क्या लिखोगे, इधर वन किटन है, इधर मोर देन वन, तो क्या होगा उसका, किटन्स, ये रहा। तो हम इधर क्या लिखेंगे, दिस आर किटन्स.
उसके बाद ये पिक्चर किसका है? हैन का। तो हम इधर क्या लिखेंगे? This is a hen. फिर ये पिक्चर किसका है? चिक्स। तो क्या लिखेंगे? This are chicks. This is a hen, this are chicks. This is a dog. ये किसका पिक्चर है? डॉग का। This are puppies. ये कौन है? पपीस। ये डॉग। तो जो पिक्चर है वो उसके नाम लिखेंगे। पहला लेटर कैपिटल, लास्ट में फुल स्टॉप। फिर ये, ये जो फर्स्ट पिक्चर है किसका है? एन एरोप्लेन। इधर कहाँ लिखा है? ये रहा एन एरोप्लेन। और इधर क्या लिखा है? एरोप्लेन्स, है ना। तो इधर वन है तो एरोप्लेन, इधर मोर देन वन है तो क्या आएगा? एरोप्लेन्स, पीछे एस। तो इधर लिखा हुआ है that is, फिर हम आंसर क्या लिखेंगे? एन एरोप्लेन। इधर लिखा है those are, फिर आंसर क्या लिखेंगे? एरोप्लेन्स। फिर इधर किसके पिक्चर है? अ बर्ड। तो हम इधर क्या लिखेंगे? That is a bird. इधर लिखा है those are, और इधर कितने पिक्चर हैं? बर्ड्स। कितने हैं? मोर देन वन। तो बर्ड का क्या कर देंगे? बर्ड्स। Those are birds. फिर है that is a, क्या है, किसका पिक्चर है? फ्लैग। वन फ्लैग है तो अ फ्लैग, और मोर देन वन फ्लैग है तो हम क्या लिखेंगे इधर? फ्लैग्स। Those are flags. उसके बाद this is the picture of, किसका पिक्चर है ये? स्टार। तो इधर लिखा हुआ है that is, तो आप इधर क्या लिखोगे? अ स्टार। फिर इधर क्या लिखा है? Those are stars, क्योंकि मोर देन वन है। फिर that is a balloon, ये बलून का पिक्चर है। Those are balloons, क्योंकि मोर देन वन बलून्स हैं। तो ये थी हमारी exercise complete the sentence. Picture दिए होंगे आपको और उन पिक्चर्स के सामने आपको नाम लिखने हैं, ठीक है। Thank you students.